और एक बड़ी खबर मिल रही है चंदौली में, वोट परसेंटेज आपको बता देते हैं। चंदौली में ग्यारह बजे तक तीस फीसदी मतदान हुआ है, गाजीपुर में सत्ताईस दशमलव चार नौ फीसदी और देवरिया में ग्यारह बजे तक अट्ठाईस फीसदी मतदान हुआ है। महराजगंज में ग्यारह बजे तक उनतीस दशमलव छह छह फीसदी मतदान हुआ है। तो ये वोटिंग परसेंटेज आपको बता रहे हैं सुबह ग्यारह बजे तक का। हालांकि शुरुआत में आ, बड़ी संख्या में लोग पहुंचे थे क्योंकि धूप भी काफी कम थी, टेम्परेचर अच्छा था। अब ऐसे में जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा वैसे वैसे लोगों के जो पहुंचने की संख्या है वो काफी ज्यादा सीमित हो जाती है। उसके बाद में दोबारा शाम से लोग पहुंचते हैं वोट कास्ट करने के लिए, लेकिन आखिरी चरण का मतदान है। उम्मीद है कि पिछले छह चरणों के मुकाबले इस बार वोटिंग फीसदी ज्यादा रहेगा और साथ ही प्रशासन की तरफ से भी पुख्ता इंतजाम किए गए हैं ताकि लोगों को किसी भी तरह की दिक्कत ना हो। अगर वो कतार में भी लगते हैं तो धूप से उनका बचाव हो सके। और इसके अलावा पीने के लिए पानी भी उपलब्ध कराया जा रहा है, बैठने की व्यवस्था भी की गई है। ये तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं, कुछ पोलिंग बूथ की तस्वीरें आप देख सकते हैं। पर्याप्त इंतजाम है कि अगर आप वोट कास्ट करने के लिए पहुंचते हैं तो आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो। और साथ ही कहां पर कितना वोटिंग फीसदी रहा है वो भी हम आपको बता रहे हैं। और खास मेहमान हमारे साथ में लगातार जुड़े हुए हैं। ज्ञानेश्वरी, मैं आप ही के पास में आऊंगी। वोटिंग परसेंटेज की हम बात कर ले तो हर बार देखिए उम्मीद हम यही करते हैं कि पिछले वाले जो रिकॉर्ड है वो टूटे और वोटिंग फीसदी बढ़े। हालांकि इस बार सुबह से हम देख रहे हैं काफी ज्यादा अच्छा कह सकते हैं इसे, पहले के मुकाबले कई जगह पर तीस से ज्यादा भी पहुंच गया है। ऐसे में आपको क्या लगता है इस बार वोटिंग फीसदी बढ़ेगा, और ये अगर बढ़ता है तो ये क्या सत्ता पक्ष के लिए इसे एक अच्छी बात कह सकते हैं या फिर विपक्ष के लिए?
नहीं, वोटिंग परसेंटेज का बढ़ना तो चाहिए इस बार, चूँकि छः चरण के चुनाव के बाद जहां चुनाव नहीं हुए थे तो वहां के लोगों ने देखा कि भाई बहुत जगह चुनाव नहीं हुआ है, तो मुझे लगता है, और जो जिन इलाकों में चुनाव हो रहा है, खासकर यूपी में मैं बात करूँ, तो वो काफ़ी जागरूक इलाका है, सेंसिटिव इलाका है, और यहाँ चुनाव में जो कैंडिडेट का जो चयन होता है उसमें बहुत ज़्यादा मायने रखता है वोटरों के लिए कि हमारा कैंडिडेट जीते।
हम्म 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 हम्म
तो मुझे लगता है कि इस बार चूँकि बनारस भी है, उसके आसपास जितना भी एरिया है सभी जगह चुनाव हो रहा है, तो वो मुझे लगता है कि इस बार वोटिंग परसेंटेज बढ़ेगा। लेकिन छः चरणों के चुनाव में जिस तरीके से रुझान आया है, उदासीनता आई है, वो सत्ता पार्टी के लिए बड़ा माने वो शुभ संकेत नहीं है। इसे माना जा रहा है कि लोग बहुत खुश नहीं है कि हम सरकार को जाकर वोट दें। ये भी एक नज़रिया है सोचने का।
लेकिन चुनाव में किसको वोट मिलेगा, कौन जीत रहा है, ये आकलन करना बड़ा हम जैसे लोगों के लिए बड़ा टेढ़ी खीर का काम है और नहीं करना चाहिए, क्योंकि लोकतंत्र है।
हाँ,
अगर हम ही तय कर देंगे कि कौन जीतेगा कौन हारेगा तो फिर लोकतंत्र के मायने क्या रहेंगे।
हम्म बिल्कुल ज्ञानेश जी, मुझे लगता है इसके लिए हमें थोड़ा सा इंतजार करना होगा और उससे पहले आप एग्जिट पोल देख सकते हैं न्यूज़ अठारह पर आज शाम पांच बजे से। और हमारे साथ में रामगोपाल जुड़ गए हैं गोरखपुर से। रामगोपाल, जरा तस्वीरें आप दिखाइए, पोलिंग बूथ पर इस वक्त आप मौजूद हैं और साथ ही जनता से ये जानने की कोशिश कीजिए कि क्या मुख्यमंत्री के नाम पर, चेहरे पर वोट कास्ट करने के लिए पहुंच रहे हैं या फिर गोरखपुर की जनता के अपने कुछ मुद्दे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। और इस वक्त मैं जिस बूथ पे खड़ा हूँ, साढ़े ग्यारह का वक्त हो रहा है, उसके बाद भी देखिए उत्साह जो है वो कम नहीं हो रहा है।
हम्म
मैं मेरे साथ आप देखिए बुजुर्ग मतदाता हैं, साढ़े ग्यारह बजे का वक्त है लेकिन आप चले आए हैं अपना मताधिकार का प्रयोग करने। धूप थी उसके बाद चले आए, तो क्या मुद्दा रहा?
मुद्दा ये रहा है कि हम लोग जो हैं भाजपा से समर्पित हैं और आज से नहीं, जब इस पार्टी का नाम जनसंघ था, दीपक निशान था।
नहीं तो सिर्फ भाजपा समर्थित है, कुछ काम भी हुआ, मुद्दा भी है।
नहीं, काम ये है कि यही जब पहले यहाँ के हम स्थानीय लोगों की बात कर रहे हैं, स्थानीय स्तर पर जब तक जोगी जी नहीं थे मुख्यमंत्री, उसके पहले यही गोरखपुर में कोई ऐसा दिन नहीं था कि एक दो हत्या न होती हो।
ये बात
जब से जब से ये हुए हैं किसी ने बतलाव तो कोई हत्या हुई है।
है माता जी, सही कह रहे हैं बाबूजी,
बहुत बहुत सही कह रहे हैं।
और विकास
मोदी जिंदाबाद। और जोगी आएंगे वही वही बनेंगे गृह मंत्री, अब जाएंगे वो दिल्ली, समझे?
है मुख्यमंत्री हटा दे रही हैं आप।
हाँ, मोदी बनेंगे राष्ट्रपति।
आप लोगों का क्या मुद्दा रहा है?
वही रहा, ज्यादा हलचल कैले से क्या फायदा है।
नहीं नहीं कुछ तो बोलिए आप लोग।
डेवलपमेंट रहा, महिला सुरक्षा, कुछ मुद्दा रहा है आप लोगों का?
बस वही रहा मोदी वाला।
है मोदी वाला ही रहा, योगी भी रहे हैं क्या कुछ?
हाँ, दोनों लोग, यो, योगी मोदी दोनों
योगी
है?
दोनों लोग ताई मोदी है, जोगी ताई गोरखपुर का सफल करने वाला।
हाँ,
गोरखपुर देखिए, एक पुल बना नहीं ओवरब्रिज, दूसरा तैयार हो जा, बनने के लिए हो जाता है,
हाँ, दोनों आदमी सही हैं।
सही है।
शुरू हो जाता है, है कि नहीं है? एक ओवरब्रिज बने दूसरा। आप गोरखपुर का हर चौराहा देखिए, हर चीज़ देखिए, विकास देखिए, सुरक्षा देखिए, यहाँ की सामान्य जनता को आ, कितना सामाजिक ये मिला है, प्रतिष्ठा मिली।
हाँ है, क्या मुद्दा है?
गोरखपुर में मुद्दे की बात मत करिए भाई साहब, यहाँ कोई मुद्दा ही नहीं है। मुद्दा सिर्फ ये एक है, योगी और भारतीय जनता पार्टी, इसको कैसे हराया जाए।
हाँ,
और गठबंधन इसको हराने के लिए आंसू बहा रहा है, उसकी प्रत्याशी रो रही हैं, तो क्या रोने से वोट मिलेगा?
तो योगी जी भी मुद्दा है क्या?
नहीं,
अरे योगी जी बहुत बड़े मुद्दा है, क्योंकि उन्हीं की उन्हीं की सीट मानी जाती है, गोरक्षपीठ की और योगी की ही सीट मानी जाती है गोरखपुर सीट। इसलिए इसलिए जो है भारतीय जनता पार्टी का यहाँ प्रत्याशी कोई मायने नहीं रखता है।
गोरखपुर सीट मंदिर का ही सीट बना है।
हम्म
मायने यहाँ सिंबल रखता है, मायने यहाँ गोरक्षपीठ रखती है, मायने यहाँ योगी आदित्यनाथ रखते हैं।
योगी आदित्यनाथ रखते हैं, कुछ और भी लोग हैं। भाई साहब मतदान कर दिया तो किन मुद्दों पे किया मतदान?
जी।
मुद्दे हमारे यहाँ तो गोरखपुर से बाबा बस।
बाबा ही चल रहे हैं,
हाँ, बाबा चल रहे हैं। केंद्र में कोई रहे, गोरखपुर में बाबा।
तो बा, बाबा के नाम पे ही वोट पड़ा। क्यों भैया, क्या मुद्दा रहा वोटिंग का? वोटिंग का क्या मुद्दा रहा?
मुद्दा विकास
हुआ है?
जबरदस्त हुआ है, अब इससे ज्यादा का हुई।
हैं?
हाँ।
हुआ है विकास अम्मा? ये बुजुर्ग मतदाता भी हैं, महिलाएं भी हैं, क्या रहा मुद्दा?
विकास
हुआ है? हैं? अच्छा, योगी जी भी रहे कुछ यहाँ पे मुद्दा कि खाली और कुछ रहा विकास ही?
तो विकास का यहाँ पर बोलबाला देखा जा रहा है। साथ ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की लोकप्रियता इस सीट पर आप देखते ही हैं और जनता से काफी लगाव भी उनका है। सुबह पहुंचे थे यहाँ पर मतदान करने के लिए। नेहा जी का इसी पर रिएक्शन ले लेते हैं। नेहा जी, क्या समाजवादी पार्टी की थोड़ी टेंशन तो बढ़ती होगी ना जब लोग बो, बोलते हैं कि प्रधानमंत्री ही काफी हैं, वोट देने के लिए कोई मुद्दा नहीं है, डेवलपमेंट बहुत हुआ है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का चेहरा ही काफी है।
लोग कितना भी प्रयास कर लीजिए, मुख्यमंत्री का नाम लेके, भारतीय जनता पार्टी का प्रचार करके, सुनियोजित भीड़ इकट्ठी करके, अपने पहले से ही बता करके भीड़ खड़ी करके कुछ भी कर लीजिए, लेकिन जो राय आपने आम जनता की लाइन में वोट की ले, जब लगी थी तब ली, वो राय आपको नहीं मिल सकती। सुनियोजित कार्यकर्ता भाजपा का जो बात कहेगा वो अपनी पार्टी के लिए कहेगा, लेकिन जो लाइन में लगी जनता वोट देने जा रही थी उसने महंगाई और बेरोजगारी का बटन दबाया है। ये साफ जनता ने बताया है। मुद्दा सिर्फ और सिर्फ इस देश में महंगाई का है, बेरोजगारी का है, किसानों की आय दोगुनी के झूठे वादे।
अभी जो लोगों के रिएक्शन सामने आए, अभी जो लोगों के रिएक्शन सामने आए हैं, आप क्या कहना चाह रही हैं कि वो पहले से प्री प्लान था? इस पर भी मैं आगे आपसे रिएक्शन लूंगी, जवाब लूंगी, लेकिन यहां पर एक बहुत छोटे से ब्रेक का वक्त हो गया है। न्यूज़ अठारह पर इलेक्शन को लेकर महाकवरेज लगातार जारी है, आप देखते रहिए न्यूज़ अठारह।
हूं कि पूरे देश के अंदर दो हज़ार चौदह का आंकड़ा लीजिए, दो हज़ार उन्नीस का आंकड़ा लीजिए और दो हज़ार चौबीस क्रमशः प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनी। तो जो माननीय मोदी जी ने पिछले दस सालों के अंदर पूरे देश के अंदर काम किया है, जो माननीय योगी जी ने उत्तर प्रदेश के अंदर सात सालों के अंदर काम किया है, तो आज उत्तर प्रदेश और हिंदुस्तान की जनता सुशासन के नाम पर वोट कर रही है, कानून व्यवस्था के नाम पर वोट कर रही है। आज हिंदुस्तान के एक सौ चालीस करोड़ देशवासियों का मान सम्मान और स्वाभिमान जो दुनिया के मानचित्र पर बढ़ा है, उसके नाम पर वोट कर रही है। इसलिए चाहे बलिया हो, चाहे उत्तर प्रदेश हो, चाहे हिंदुस्तान का कोई कोना, अगर माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि अब की बार चार सौ पार, तो अब की बार चार सौ पार की दिशा में पूरे हिंदुस्तान के साथ दो हज़ार उन्नीस से भी ज्यादा प्रचंड बहुमत के साथ, क्योंकि बहुत ऐसे ऐतिहासिक काम हुए हैं।
लेकिन
तीन तलाक का वो हुआ है, पैंतीस से और धारा तीन सौ सत्तर जैसा काला कानून समाप्त हुआ है।
लेकिन लेकिन विपक्ष जो जातीय समीकरण के आधार पर यह कह रहा है कि इस बार बीजेपी को एक बड़ा झटका लगेगा।
विपक्ष के, विपक्ष के पास कहने के लिए कुछ है नहीं, विपक्ष के पास।
और चलिए गोरखपुर लिए चलते हैं जहां पर रामगोपाल हमारे साथ में जुड़े हुए हैं। रामगोपाल, सबसे ज्यादा वोटर्स गोरखपुर की सीट पर ही हैं, अब ऐसे में लोग घर से बाहर भी निकल रहे हैं उतनी बड़ी संख्या में।
बिल्कुल, गोरखपुर में इस बार का जो इस चरण का जो चुनाव हो रहा है, सबसे अधिक बीस लाख सत्तानवे हजार के करीब मतदाता हैं और सुबह के वक्त सात बजे से खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पहला मतदान किया है और उसके बाद से जहां पे मैं इस वक्त खड़ा हूं यहां भी, भी लगातार लोग आ रहे हैं, अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं और जा रहे हैं। हालांकि लंबी लाइनें इस कारण नहीं देखने को मिल रही है कि यहाँ पे करीब दस बूथ बनाए गए हैं। सर, मतदान कर लिया है, तो क्या मुद्दे रहे इस बार मतदान करने का?
हाँ,
ये कानून व्यवस्था और ये मतलब इनका काम अच्छा लगता है राज्य सरकार और भारत सरकार का।
कानून काम मतदान कर दिया मैम, तो क्या रहा, क्या सोच के वोट किया?
जी कर दिए। वोट सोच के ही दी कि आज के समय में योगी मोदी ऐसा ईमानदार और अच्छा काम करने वाला आगे कोई दिखाई नहीं दे रहा अगल बगल भी। और कम से कम मोदी सात पुश्त के लिए जमा करके नहीं जाएंगे, जो जाएंगे जनता के लिए छोड़ के जाएंगे।
जनता के लिए छोड़ के जाएंगे। तो इस तरीके के आप भी दादा मतदान कर दिए हैं, तो क्या रहा दिमाग में मतदान करते वक्त?
विकास का मुद्दा, गरीबों की भलाई का, और यही सब मुद्दे हैं तो बस।
विकास का मुद्दा रहा। तो ये मतदाता हैं जिन्होंने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। लेकिन अगर हम प्रशासन की तैयारियों को दिखाएं एक बार, तो आप देखिए कि जो <laughs> बूथ है धूप से बचाने के लिए यहाँ पूरा इंतजाम किया गया है, पानी की व्यवस्था है, साथ ही टेंट की व्यवस्था की गई है।
हम्म
इवन जो बुजुर्ग लोग हैं उनको आने के लिए फोर व्हीलर की भी सुविधा दी गई है कि अगर वो अपने गाड़ियों से आ रहे हैं तो वो सीधे बूथ के जहां पे वोटिंग की प्रक्रिया, वोटिंग शुरू होगी वहां तक वो सीधे जा सकते हैं। इसका भी इंतजाम यहां पे किया गया है। यानी कि वोटिंग प्रतिशत बढ़ाने के लिए जिला प्रशासन, जिला निर्वाचन द्वारा जो भी तैयारियां की जा सकती थी, जितने भी इंतजाम किए जा सकते थे वो किए हैं।
हम्म हम्म तो गोरखपुर से राम गोपाल हमारे साथ में है, वाराणसी से उपेंद्र द्विवेदी है और गाजीपुर से मनीष मिश्रा हमारे साथ में जुड़ गए हैं। मनीष का रुख कर लेते हैं। मनीष, गाजीपुर में तस्वीरें आप दिखाइए, लोगों में कितना उत्साह है, क्या लोग बढ़ चढ़कर मतदान करने पहुंच रहे हैं?
हाँ देखिए, आपको बता दें कि गाजीपुर में सुबह सात बजे से ही मतदान शुरू हो गया है और गाजीपुर लोकसभा क्षेत्र के दो हज़ार अड़तीस पोलिंग बूथों पर लोग सुबह सात बजे से मतदान कर रहे हैं। इस समय हम नवापुरा प्राथमिक विद्यालय के पोलिंग सेंटर पर खड़े हैं, जहां पर लोग आ रहे हैं। आपको दिखा सकते हैं कि कुछ लोगों की वो लाइनें लगी हुई हैं जो वोट डालने के लिए खड़े हैं। साथ ही यहां पर आप देख सकते हैं कि लोग वोट डालने के बाद सेल्फी सेल्फी पॉइंट पर अपनी अपनी तस्वीरें भी ले रहे हैं। मतलब वोट डालने के बाद लोगों में उत्साह भी नजर आ रहा है। आप देख सकते हैं कि कुछ लोग वोट डालने के लिए इंतजार में लगे हैं और कुछ लोग अंदर जा रहे हैं।
हम्म अब चलिए वाराणसी आपको लेकर चलते हैं। वाराणसी वी वी I P seat, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां से चुनावी मैदान में हैं। उपेंद्र द्विवेदी हमारे साथ में जुड़ गए हैं। उपेंद्र, तस्वीरें आप दिखाइए, क्योंकि बनारस की एक एक तस्वीर अपने आप में बेहद खास होती है। कितना उत्साह है लोगों में?
देखिए, उत्साह की बात करें तो सुबह सात बजे से ही कतारबद्ध लोग पहुंचे हैं और आप ये देखिए हर उम्र के लोग पहुंच रहे हैं। और कुछ ऐसी ये तस्वीरें हैं, जैसे चाची हैं, इनकी तस्वीर है जो प्रेरित करती है उन लोगों को जो अब तक मतदान के लिए निकले। चाची, वोट डालन आल हुआ? डाल देली वोट?
हाँ, डाल देंगे।
डाल देली। दिखावा जरा, उंगली दिखा दा। देखिए व्हील चेयर पे पहुंची है चाची। क्या उम्र होगी इनकी? क्या उम्र है आपकी?
Forty five.
Forty five, eighty five, eighty five है और ये वोट डालने के लिए पहुंचे हैं। देखिए तमाम सारे लोग, आप लोगों ने वोट कास्ट कर दिया?
हाँ।
और यहाँ पर खुद वाराणसी के प्रथम नागरिक यानी
Amul Cool. Chill your dil.
Break के बाद एक बार फिर से आप सभी का बहुत स्वागत है। न्यूज़ अठारह पर महाकवरेज जारी है और ग्यारह बजे तक का वोटिंग परसेंटेज एक बार फिर से आपको बता देते हैं कि कहां पर कितना अभी मतदान हुआ है। चंदौली में सुबह ग्यारह बजे तक तीस फीसदी मतदान हुआ है। गाजीपुर में सत्ताईस दशमलव चार नौ फीसदी, देवरिया में ग्यारह बजे तक अट्ठाईस फीसदी मतदान हुआ। महराजगंज में उनतीस दशमलव छह छह प्रतिशत मतदान हुआ है। मिर्जापुर की बात करें तो यहां पर भी तीस फीसदी मतदान हुआ है। वाराणसी में छब्बीस दशमलव चार आठ फीसदी। इसके अलावा घोसी की घोसी की बात करें तो सत्ताईस दशमलव छह चार फीसदी मतदान है। कुशीनगर में अट्ठाईस फीसदी मतदान हुआ है। ये वोटिंग प्रतिशत आपको बता रहे हैं ग्यारह बजे तक का, लेकिन इस बार सुबह ही काफी अच्छी आ, संख्या इसे कह सकते हैं, काफी अच्छा आंकड़ा कह सकते हैं। लोग घरों से बाहर निकल रहे हैं, मतदान कर रहे हैं। हालांकि गर्मी आज भी बहुत ज्यादा है और ऐसे में ये पोलिंग बूथों की तस्वीरें भी आप देखिए, लोगों में उत्साह भी बहुत ज्यादा है क्योंकि कहते हैं पूर्वांचल की जनता जागरूक वोटर है। और ज्ञानेंद्र जी हमारे साथ में लगातार जुड़े हुए हैं। ज्ञानेंद्र जी, मैं आप ही के पास में आऊंगी। एक तरफ हम देख रहे हैं वोटिंग परसेंटेज काफी ज्यादा अच्छा है, दूसरी तरफ क्या इसको ऐसे भी जोड़कर देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो या फिर बीजेपी के तमाम बड़े लीडर्स हों, आखिरी कुछ दिनों में पूर्वांचल के दौरे पर ही रहे। इसके अलावा अपोजिशन की तरफ से भी तमाम बड़े लीडर्स ने पूर्वांचल का दौरा किया, जनता को साधने की कोशिश की। क्या ये उसका भी एक असर है कि आज लोग घरों से बाहर निकल रहे हैं, बड़ी संख्या में वोट कास्ट हुआ है?
बिल्कुल, एक तो मैंने आपको शुरू में बताया कि पूर्वांचल का जो इलाका है वहाँ के वोटर बहुत जागरूक हैं, सजग हैं, वो जानते हैं कि किसको जिताना है, इसलिए वो घर से निकलेंगे।
हम्म
लेकिन इसमें जो सबसे बड़ी बाधा आ रही है वो गर्मी, और इसके लिए मुख्य रूप से जिम्मेदार अगर ठहराया जाए तो चुनाव आयोग है।
हम्म
इस पर कोई चर्चा नहीं कर रहा है, ये बड़ा दुर्भाग्य की बात है।
हम्म
इस इतनी भीषण गर्मी में कल ही एक खबर आई थी ना कि पांच पुलिस के जो होमगार्ड थे उनकी मृत्यु हो गई थी। तो कई ऐसी चीज़ें हैं। पूर्वांचल का मैंने बताया आपको कि ये अंतिम चरण है, तो जाहिर सी बात है जो पांच चरण और छः चरण में जो रिपोर्ट्स आई, मीडिया में खबरें आई कि वोटिंग परसेंटेज कम है, उसका भी असर पड़ता है।
हम्म
अगर आप खबर चलाते हैं, बताते हैं, तो लोग सोचता है कि भाई चलो हम अपने इलाके में वोट ज़्यादा दें ताकि हमारा एक रिकॉर्ड हो, लोग कहें कि हमने खुलकर वोटिंग किया है। दूसरी बात, लोकतंत्र के इस चुनाव में हर पार्टी खूब मेहनत करती है और अंतिम चरण के चुनाव में आपको पता है प्रधानमंत्री चले गए हैं ध्यान करने के लिए, राहुल गांधी ने भी अपील की है। तो मुझे लगता है कि सबका एक सामूहिक प्रयास है और इस बार वोटर्स चाहता है कि हम अपना वोट का अधिकार का प्रयोग करें, चाहे गर्मी हो चाहे कुछ भी हो।
हम्म हम्म
लेकिन ये जो चुनाव खत्म हो रहा है ये अपने आप में एक धड़कन भी पैदा कर रहा है, क्योंकि जो इस बार अभी संतावन सीट पर जो चुनाव हो रहे हैं ये एक तरह से निर्णायक है ना।
हम्म हम्म ठीक है। आ, ले, लेकिन ज्ञान ज्ञानेंद्र जी, जब आ, मतदान मतलब चुनाव जब शुरू हुआ उस वक्त हमने देखा कि सभी पार्टियों के अपने अपने मुद्दे थे। विकास के नाम पर बी जे पी वोट मांग रही थी और विपक्षी पार्टियों के भी अपने मुद्दे थे, महंगाई, बढ़ती बेरोजगारी। लेकिन फिर बीच में आकर ऐसा लगा कि आ, ट्रैक से भटक गई है गाड़ी। उसके बाद में हमने कई ऐसे भी मुद्दे इस चुनाव में सुने जिनका या तो आज तक जिक्र नहीं हुआ या फिर चुनाव में उन मुद्दों का कोई मतलब नहीं था। तो इन मुद्दों के क्या असर आप देख रहे हैं, क्योंकि क्या ये भी जनता पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकते हैं?
नहीं, नकारात्मक प्रभाव डालेगा ही डालेगा, लेकिन आप देखिए कि चुनाव की घोषणा के पहले पूरी तरह से माहौल था बी जे पी के पक्ष में, मोदी के पक्ष में, कि थर्ड टर्म आराम से सरकार बना लेगी, एक परसेप्शन वाइज चल रहा था।
हम्म हम्म हम्म
जैसे ही अधिसूचना जारी हुई, अब पहले चरण के चुनाव में जैसे ही मंगलसूत्र का मामला आया, मटन मछली मंगलसूत्र मुसलमान, लास्ट में मुजरा आया, तो लास्ट में मुजरा पहुंच गया।
हम्म मुजरा। हम्म हम्म
तो ये क्यों आया? दूसरी बात, पहले चरण, सेकंड चरण और थर्ड चरण में कांग्रेस के घोषणा पत्र पर जितना बी जे पी ने चर्चा की, जितना मोदी जी ने बोला, ये भी आप समझिए इस बात को लेकर के कि बार बार ध्यान भटकाने के लिए कोशिश किया गया, जैसा कि विपक्ष का आरोप है, आप समझ रहे हैं इस बात को।
हम्म हाँ, हम्म
लेकिन कांग्रेस या विपक्षी दल महंगाई, बेरोजगारी के मुद्दे पर अड़ी रही और बार बार इस चुनाव को, जैसे मुजरा वाला मामला आया, इस पर काफ़ी प्रतिक्रिया भी आई, मंगलसूत्र पर प्रतिक्रिया आई, और अभी लेटेस्ट आपको गांधी जी पर आपने सुना ही होगा।
हम्म हम्म हम्म
तो कई ऐसे मुद्दे आए जिसको नहीं आना चाहिए था कायदे से, क्योंकि लोकतंत्र में हमारे लिए क्या होता है, बुनियादी समस्या होता है रोटी, कपड़ा और मकान।
हम्म
पहले तो चुनाव इस पर लड़े जाते थे, अब तो खैर अब प्रधानमंत्री ने कहा कि हम आटा के साथ साथ में डाटा का भी दाम कम कर दिया है।
हम्म बिल्कुल, हाँ,
मुद्दे बार बार शिफ्ट होते जा रहे हैं, और क्यों हो रहे हैं, समझिए इस बात को।
हम्म बिल्कुल, और ये उम्मीद भी नहीं की गई थी ज्ञानेंद्र जी कि मतलब कहाँ से चुनाव हुआ और कहाँ पर आके खत्म हुआ, क्या मुद्दे रहे।
हाँ।
और साथ ही अब जनता पर ये कैसा असर डालता है, हालांकि पहले पूरा प्रेडिक्ट करना ठीक नहीं है, कुछ चार जून का भी हमको तो इंतजार करना होगा।